हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ, TechToTech चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में ये WD My Passport portable hard drive का Unboxing करने वाला हूं और इसका Speed Test करके आपको दिखाने वाला हूं। और ये मैंने दो टीबी का लिया है और ब्लैक कलर का लिया है। इसका और भी वेरिएंट है, ब्लू एंड रेड कलर में भी आता है और एक टीबी से लेके पाँच टीबी तक आपको ये मिल जाएगा। ये दो टीबी का भी प्राइस है पाँच हजार एक सौ रुपया। तो अगर आप ये hard drive परचेस करना चाहते हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। इस hard drive का खास बात है कि ये बहुत ही छोटा है, बहुत ही हल्का है, एकदम पतला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपके पॉकेट में इजीली आ जाएगा, तो कैरी करने में बहुत ही आसानी होगी और इसका एन्क्रिप्शन भी बहुत ही अच्छा है। तो सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे आप इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने ये Seagate backup plus ultra touch hard drive का भी Unboxing और रिव्यू किया है और ये सीगेट बैकअप प्लस हब इसका भी Unboxing एंड रिव्यू किया है। तो वो वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वो वीडियोस भी आप देख सकते हैं। और आप ये सभी hard drive का कंपैरिजन वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, तो मैं उसका भी वीडियो बना दूंगा। और ये WD My Passport का नया मॉडल है, एक पुराना वाला भी मॉडल आता है लेकिन आप वो मत लीजिएगा, ये वाला लीजिएगा, ये नया मॉडल है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के Unboxing शुरू करते हैं, पर उससे पहले लेट्स रोल द इंट्रो. अभी इस बॉक्स का थोड़ा ओवरव्यू दे देते हैं। यहाँ पे दो टीबी लिखा हुआ है और यहाँ पे कुछ कॉन्टेस्ट वगैरह चल रहा है एचपी लैपटॉप के ऊपर। आप चाहे तो इसको स्क्रैच करके देख सकते हैं। यहाँ पे my passport लिखा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं एमआरपी लिखा हुआ है सेवन फोर डबल जीरो। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे two fifty six bit A E S hardware encryption दिया गया है। विंडोज टेन एट पॉइंट वन सेवन इसमें सपोर्ट करता है। और यहाँ पे देखिए downloadable N T F S drive to read write on Mac O S, तो ये मैक ओ एस में भी सपोर्ट करता है। यहाँ पे तीन साल का वारंटी दिया गया है। तो चलिए अभी इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। अंदर और कुछ नहीं है। तो इसका साइज देख सकते हैं, बहुत ही छोटा सा है। और क्या-क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल दिया गया है और यहाँ पे डेटा ट्रांसफ़र के लिए एक केबल दिया गया है और ये यूएसबी 3.0 केबल है। तो इसको हाथ में लेते ही पहली चीज़ जो मुझे अच्छा लगा ये है इसका साइज़ बहुत ही छोटा है, बहुत ही स्लिम है और इसका वेट भी बहुत ही कम है। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा गैलेक्सी एफ फोर्टी वन और ये hard disk का साइज़ देखिए।
यहाँ पे देख सकते हैं कितना छोटा है और ये कितना स्लिम भी है। तो पोर्टेबिलिटी के मामले में ये बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए इसको भी पहली बार कनेक्ट करके दिखा देते हैं। तो आप जब कंप्यूटर के साथ इसको कनेक्ट करेंगे 3.0 पोर्ट के साथ ही कनेक्ट कीजिएगा, तभी इसका मैक्सिमम स्पीड आपको मिलेगा। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलेगा। तो कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 1.81 टीबी स्पेस दिया गया है। तो ड्राइव को ओपन करते ही यहाँ पे देखिए दो फाइल दिख जाएगा आपको। एक तो ये डीएमजी वाला जो फाइल है ये मैक के लिए है और EXE file Windows के लिए है। तो ये मैक और विंडोज़ दोनों पे सपोर्ट करता है। तो अभी मैं विंडोज़ 10 यूज़ कर रहा हूँ, तो ये विंडोज़ 10 के लिए सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देता हूँ। आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप फिर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप इस hard disk को एनक्रिप्ट करना चाहते हैं या आप इस hard disk को बैकअप लेना चाहते हैं, बैकअप के बाद रिस्टोर करना चाहते हैं, तो ये सब फीचर्स के लिए ये सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अभी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर देते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है आपको। यहाँ पे देख सकते हैं सॉफ्टवेयर का नाम है डब्ल्यू डी डिस्कवरी, तो इंस्टॉल कर देते हैं। तो इंस्टॉल हो गया है। अभी सॉफ्टवेयर के नीचे यहाँ पे देखिए दिखा रहा है रजिस्टर योर डिवाइस। तो यहाँ पे अभी डिवाइस को रजिस्टर कर देते हैं। तो यहाँ पे ऊपर देखिए मेरे hard disk का सीरियल नंबर दिखा रहा है। आप भी अपना प्रोडक्ट रजिस्टर कर लीजिएगा। रजिस्टर करने से वारंटी पाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो गया है। ऊपर यहाँ पे देखिए स्टोरेज के राइट साइड में ही ऐप्स लिखा हुआ है। ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जितने भी WD का और भी सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पे दिखा रहा है। तो अभी आपको पासवर्ड सेट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे जो सेटिंग का बटन है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेट पासवर्ड का ऑप्शन दे रहा है। ऊपर देखिए यहाँ से भी आप एलईडी को ऑन ऑफ कर सकते हैं और नीचे इजेक्ट भी कर सकते हैं। तो अभी सेट पासवर्ड करके दिखा देते हैं आपको। और यहाँ पे देखिए एक चेक बॉक्स है, तो आप अपने डिवाइस पे ऑटो अनलॉक एनेबल भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑटो अनलॉक एनेबल कर देता हूँ। तो अभी ये पासवर्ड सेट हो गया है। तो टेस्ट करने के लिए पहले इस hard disk को इजेक्ट करना पड़ेगा। इजेक्ट कर देते हैं अभी। इजेक्ट करने के बाद फिर से लगा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए ड्राइव पहले लॉक दिखाया, उसके बाद फिर से ऑटोमेटिक अनलॉक हो गया, क्योंकि मैंने ऑटोमेटिक अनलॉक ऑप्शन को एनेबल करके रखा है सिर्फ इस डिवाइस के लिए। तो अभी आपको ऑटो अनलॉक डिसेबल करके दिखा देते हैं। तो ऑटो अनलॉक डिसेबल कर दिया है। तो अभी फिर से एक बार लगा के दिखा देते हैं आपको। तो अभी देखिए यहाँ पे डिवाइस लॉक हो गया है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड दिखा रहा है। तो यहाँ पे अभी डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए पासवर्ड मांग रहा है। तो यहाँ पे पासवर्ड पुट करके अनलॉक ड्राइव पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ड्राइव अनलॉक हो गया है। और आप ये पासवर्ड सेट करने के बाद कोई भी विंडोज डेस्कटॉप या लैपटॉप पे आप कनेक्ट करेंगे तो ये WD का सॉफ्टवेयर वहाँ पे इंस्टॉल करने की कोई जरूरत नहीं है। आप ड्राइव पे डबल क्लिक करेंगे तो वहाँ पे भी पासवर्ड देने के लिए विंडो आएगा, तो वहाँ पे पासवर्ड देके आप ओपन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अपने डेस्कटॉप पे पासवर्ड सेट किया था, लेकिन लैपटॉप पे जब कनेक्ट कर रहा हूँ तब भी ये शो कर रहा है। लैपटॉप पे कोई भी WD का सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल नहीं किया है। और यहाँ पे देखिए स्मार्टफोन के साथ भी बहुत ही आसानी से कनेक्ट हो जाता है। उसके लिए आपको एक OTG केबल चाहिए। यहाँ पे माइक्रो यूएसबी या टाइप सी वाला जो भी टाइप का आपका फोन होगा वो ओटीजी केबल आप एक परचेज कर लीजिएगा, उसके बाद आप ये hard drive अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए hard drive शो कर रहा है, यहाँ पे टच करेंगे तो hard drive ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए जितना भी फोल्डर्स मैंने कॉपी किया था सब यहाँ पे शो कर रहा है। और आप hard drive का फाइल्स स्मार्टफोन पे कॉपी कर सकते हैं और स्मार्टफोन का फाइल्स भी hard drive पे कॉपी कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए hard drive पे जो मीडिया फाइल्स है वो भी आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं। और ये मैंने पासवर्ड प्रोटेक्ट करके नहीं रखा था तो इसीलिए स्मार्टफोन पे शो कर रहा है, लेकिन आप अगर hard drive पे पासवर्ड सेट करके रखेंगे तो ये स्मार्टफोन पे शो नहीं करेगा। यहाँ पे देखिए पासवर्ड सेट करने के बाद स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे प्रॉब्लम दिखा रहा है। यहाँ पे टच करेंगे तो ये hard drive को फॉर्मेट करने के लिए बोल रहा है। तो पासवर्ड प्रोटेक्ट करने के बाद स्मार्टफोन पे ये काम नहीं करेगा, आपको पहले पासवर्ड रिमूव करना पड़ेगा तभी ये स्मार्टफोन पे सपोर्ट करेगा।
तो चलिए पहले इसका बेंचमार्क टेस्ट करके दिखा देते हैं। बेंचमार्क टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पे क्रिस्टल डिस्क मार्क सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जी ड्राइव पे मेरा WD My Passport है, तो यहाँ पे जी ड्राइव सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जो भी सेटिंग्स है वो डिफॉल्ट रहने देते हैं। तो अभी बेंचमार्क स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे ऑल पे क्लिक करूंगा तो ये प्रोसेस होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। तो अभी ये कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे सीक्वेंशियल रीड स्पीड देख सकते हैं 123.77 और सीक्वेंशियल राइट स्पीड यहाँ पे देख सकते हैं 119.28 एमबीपीएस दिखा रहा है। तो अभी रियल टाइम पे स्पीड कैसा देता है वो आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टेस्ट फोल्डर बनाया है और टेस्ट करने के लिए यहाँ पे मैंने एक वीडियो फाइल लिया है। इसका साइज देख सकते हैं 4.37 जीबी। तो चलिए इसको अभी मेरे डेस्कटॉप से मेरे external hard disk पे कॉपी करके दिखा देते हैं कितना स्पीड दे रहा है। तो बहुत ही अच्छा स्पीड दे रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे 122 तक गया था। तो अभी मेरे external hard disk से मेरे डेस्कटॉप पे कॉपी करके दिखा देते हैं कितना स्पीड दे रहा है। तो ये फाइल पहले डिलीट कर देते हैं। वो यहाँ पे देखिए एक सेकेंड के अंदर ही यहाँ पे कॉपी हो गया। तो बहुत ही अच्छा स्पीड यहाँ पे दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे फाइल्स एंड फोल्डर्स है। यहाँ पे टोटल देखिए 2792 फाइल्स है और 965 टोटल फोल्डर्स है। और ये सभी का टोटल साइज देख सकते हैं 165 जीबी। तो ये सभी फोल्डर्स को अभी कॉपी करके दिखा देते हैं रियल टाइम में कितना स्पीड देता है। और यहाँ पे देखिए रिमेनिंग टाइम यहाँ पे दिखा रहा है लगभग 30 मिनट लगेगा टाइम। देखिए स्पीड का डिफरेंस आपको यहाँ पे मिल रहा है। मैक्सिमम टाइम यहाँ पे 100 एमबीपीएस के नीचे ही स्पीड आ रहा है। तो स्पीड का डिफरेंस यहाँ पे देख सकते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग सिचुएशन पे आपको अलग अलग स्पीड देखने को मिलेगा। मैंने जब एक सिंगल वीडियो फाइल कॉपी किया तो बहुत ही अच्छा स्पीड दे रहा था, मैक्सिमम स्पीड इसका दे रहा था। लेकिन आप अगर बहुत सारे छोटे छोटे फाइल्स कॉपी करेंगे तो आपका स्पीड उतना नहीं देगा। यहाँ पे बहुत सारा फोल्डर्स जब मैं कॉपी किया था सेवेंटी टू हंड्रेड एमबीपीएस तक अप डाउन कर रहा था, लेकिन यहाँ पे और भी छोटे छोटे फाइल्स आप कॉपी करेंगे तो इससे भी स्पीड डाउन हो सकता है। और हाँ दोस्तों, एट द एंड आपको मैं एक सजेशन देने वाला हूँ। आप कोई भी external hard drive यूज करोगे तो उसके साथ आप एक केस जरूर यूज करना, क्योंकि आपके हाथ से एक बार hard drive गिर गया तो इसका डेटा लॉस्ट होने का बहुत ज्यादा चांसेस है। तो आप इसके साथ एक केस यूज करोगे तो ये hard drive एकदम प्रोटेक्ट रहेगा। तो मैं यहाँ पे AirCase की तरफ से आता है ये वाला यूज करता हूँ, बहुत ही अच्छा केस है। इसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगा और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे केस का मैं लिंक दे दूंगा, आप कोई भी वहां से ले सकते हो। तो दोस्तों वीडियो इतना था कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please press the like button, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इसके बारे में कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाता रहूंगा। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो इतना था कि फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, stay positive and stay creative.